हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे आईटीसी लिमिटेड से रिलेटेड। आईटीसी आप देखोगे तो दो दिन से लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर हम चार्ट पे चले जाते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि ये शेयर दो दिन से लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है। कल लगभग चार परसेंट, आज लगभग दो परसेंट ये शेयर गिरता हुआ नजर आया। तो क्या इस शेयर को बेच देना चाहिए, क्या इस शेयर को ले लेना चाहिए? ओके, न्यूज़ क्या है जिसकी वजह से गिरता हुआ नजर आया, क्या ये आगे चल के भी अच्छे रिटर्न देता हुआ नजर आएगा? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में होंगे। तो इन्हीं सभी क्वेश्चंस के आंसर्स लास्ट तक मैं आपको करता हुआ नजर आऊंगा। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि यहाँ पर सारी क्वेरीज आपकी सॉल्व हो सके। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है। जितना चीज़ों को सीखोगे उतना पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। एज वेल एज यहाँ पर आप वीडियोस कैसे सीख सकते हो, यहाँ पर देख के सीख सकते हो। यहाँ पर देखिए वीडियोस बनाई जाती है, शेयर भागते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो आठ परसेंट ये भागता हुआ नजर आया। इसके अलावा यहाँ पर आप अच्छे से सीखना चाहते हो क्योंकि बहुत सारी चीजें होती है जो यहाँ पर नहीं बताई जाती, बट यहाँ पर ऐसी ऐसी चीजें बताई जाती है कि नए नए शेयर कहाँ से ढूंढे और वो शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं। मैं तो यहाँ पर अभी बहुत सारी वीडियोस बना नहीं रहा हूँ। अगर मैं आपको अपने पिछले तीन महीने की वीडियोस बना के दूंगा कि जिनमें हमने इन्वेस्ट किया और वो शेयर यहाँ पर आ, किस तरीके से भागते हुए नजर आ रहे हैं, तो आप यहाँ पर सरप्राइज हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर रिवील नहीं करता, बट जो हमारे साथ काम करते हैं उन्हें यहाँ पर पता है। तो आप double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर सकते हैं। सबसे पहले course basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, कौन सा शेयर लेना है, शेयर कहाँ से मिलेंगे। ओके, इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में काम करिएगा, पैसा बनेगा। बीस हजार रुपए का कोर्स है। एक बार इस कोर्स को करने के बाद आ, किसी की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। पूरा यहाँ पर ऑनलाइन यहाँ पर कोर्स रहेगा। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग दी जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम होगी यहाँ पर सॉल्व की जाएगी, strategy use in stock market, online notes सब कुछ दिया जाएगा। दूसरा WhatsApp group, WhatsApp group ई में यहाँ पर ऐप ऐड हो सकते हो। बारह सौ रुपये पर मंथ यहाँ पर देने पड़ेंगे और वहाँ पर जितने भी हमारे रिसर्च स्टॉक्स होते हैं वो यहाँ पर पोस्ट कर दिए जाते हैं। और अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है तो यहाँ पर हमारे साथ में काम कर सकता है। ओके, इन नंबरों पे आपको कांटेक्ट करना होगा, मैं आपसे यहाँ पर बातें कर लूँगा और हम साथ में मिलके बढ़ सकते हैं आगे। तो ये पूरी की पूरी हमारी सर्विस है जिसका लाभ आप उठा सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आईटीसी से रिलेटेड जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर न्यूज़, यहाँ पर देखिए ITC board approves demerger of hotel business. Okay, और इस वजह से यहाँ पर आप देखोगे कि शेयर में एक गिरावट होती हुई नजर आ रही है। तो आईटीसी किस किस बिजनेस में है, एक बार हम यहाँ पर समझ लेते हैं। तो आईटीसी चार तरीके के बिजनेस में, जिसमें एफएमसीजी, जिसमें आशीर्वाद के प्रोडक्ट्स आते हुए दिखाई देते हैं। इसके अलावा होटल का बिजनेस है इनका, जो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे इनके यहाँ पर होटल्स है आईटीसी के नाम से। दूसरा यहाँ पर एग्री प्लेयर्स, मतलब यहाँ पर फार्मर्स के लिए जो ये प्रोडक्ट्स बनते हैं वो यहाँ पर बनाए, यहाँ पर ये कंपनी काम करती है। और यहाँ पर आप देखोगे तो ये पेपर और पैकेजिंग से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो ओवरऑल चार बिजनेस में यहाँ पर एक कंपनी नजर आती है। कंपनी कहाँ कहाँ पर इनके होटल्स है, यहाँ पर आप चाहो तो एक बार देख सकते हो किस तरीके के होटल्स है, क्या उसमें फैसिलिटीज है। ओके, वो पूरा आइडिया आपका आता हुआ दिखाई देगा। तो सबसे पहले ये बिजनेस इनका इस पर्टिकुलर बिजनेस, इन तीनों बिजनेस से क्या हो रहा है, अलग हो रहा है, और वो यहाँ पर शायद लिस्ट होता हुआ नजर आएगा अलग से। तो यहाँ पर आईटीसी और टेक्नोलॉजी में भी है, ठीक है। बीच में यहाँ पर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी न्यूज आ रही थी कि यहाँ पर आईटीसी अपनी टेक्नोलॉजीज का बिजनेस यहाँ पर लिस्ट कराता हुआ नजर आएगा, वो यहाँ से डीमर्जर होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर होटल का बिजनेस डीमर्ज होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब आईटीसी में गिरावट है तो क्या बेच देना चाहिए, उन सभी सवालों के जवाब हम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आईटीसी को मैं ट्रैक ही नहीं करता हूँ। दूसरी बात मैं आपको ये बता दूं कि क्या कहते हैं, मैं इस तरीके के जितने भी शेयर है निफ्टी फिफ्टी के, उन्हें मैं यहाँ पर ट्रैक नहीं करता हूँ क्योंकि इनमें पैसा ज़्यादा नहीं बनता। आपको लग रहा होगा कि इसने यहाँ पर लगभग आपके पैसों को डबल कर दिया, ठीक है, तीन सौ रुपये यहाँ पर आप देखोगे नीचे से तो लगातार अच्छा भागता हुआ नजर आ रहा है। तो कभी ये भाग गया, ठीक है, बट इतना ये भागता हुआ नजर नहीं आ रहा है, इतने आपके पैसे को थोड़ा बहुत ही बढ़ाता हुआ नजर आया। बट आप दूसरे शेयर की तरफ अगर आप देखोगे तो वो शेयर पांच गुना दस गुना होते हुए नजर आए हैं, ठीक है। बट जिनको रिस्क नहीं लेनी उनके लिए एक अच्छा स्टॉक्स है, डिविडेंड देता हुआ नजर आता है, ठीक है। 500 का इसने हाई भी लगाया है, तीस की यहाँ पर पी रेशो है, इंडस्ट्री का पी फोर्टीन का नजर आता है, डेट फ्री शेयर है, कोई प्लेजिंग नहीं है, ओके, और लार्ज कैप कंपनी है, तो रिस्क भी यहाँ पर ना के बराबर ही आपको दिखाई देता है। इसके अलावा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न हमें अच्छा खासा दिखाई देता है, बट आप देखोगे कि बीच में ये शेयर 2017 में तीन सौ तेईस रुपए पे चलता था, ठीक है। तो यहाँ पर छह साल बाद उनका प्राइस आता हुआ नजर आया, इस चीज को भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि लार्ज कैप शेयर अच्छे ही होते हैं, आपको हमेशा ऊपर की तरफ ही बढ़ते हुए दिखाई देंगे। बीच में जब प्रॉब्लम आती है तो ये गिरते हुए भी नजर आते हैं, आधे आधे होते हुए नजर आते हैं, और फिर जब रिटर्न देने होते हैं तब तो रिटर्न देते ही है। तो इसलिए अच्छा टाइम तो वो है जब आप इस रैली को पकड़ो। जब इस रैली को पकड़ोगे कम टाइम में पैसा बनेगा। जब आप लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचोगे फिर वो पैसा यहाँ पर उस तरीके से नहीं बनता, बट जो लॉन्ग टर्म में रखते हैं उनका पैसा यहाँ पर डेफिनेटली बनता हुआ नजर आता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख लीजिए कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती है, ठीक है, अच्छा खासा सेवनटीन थाउजेंड करोड़ रुपीस के आसपास की क्वार्टरली सेल्स है और लगभग पांच हजार करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर नेट प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी अच्छा बेस्ट टू बेस्ट यहाँ पर परफॉर्मेंस दे रहा है और इस क्वार्टर के भी रिजल्ट जिस तरीके से एफएमसीजी के रिजल्ट आ रहे हैं, इस कंपनी के भी रिजल्ट अच्छे आते हुए दिखाई दे सकते हैं। सेल्स की बात करें, yearly performance back to back अच्छा नजर आता है, छह करोड़ की यहाँ पर सेल्स, प्रॉफिट यहाँ पर बीस करोड़ में लगभग आता हुआ दिखाई दे रहा है। रिजर्व्स है कंपनी के पास, और यहाँ पर और चीजें देखेंगे तो आपको पता चलेगा कंपनी लगभग एक बार यहाँ पर स्प्लिट हो चुकी है, यहाँ पर तीन बार बोनस दे चुकी है। हर क्वार्टर यहाँ पर हर साल अगर हम देखें तो कंपनी दो दो तीन तीन चार चार बार यहाँ पर क्या दे देती है, अपना डिविडेंड देती हुई नजर आती है। तो कंपनी क्या है, अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्मेंस कर रही है। इसके अलावा तीन हजार करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे है, इन्वेस्टमेंट है, कैश भी है कंपनी के पास, क्या पॉजिटिव कैश फ्लो है। तो लॉन्ग टर्म के व्यू से अगर कोई लेना चाहे कि हाँ मेरे को इसी में जिंदगी काटनी है, तो ये शेयर ना गिरेगा ना रिस्क देगा। ओके, यहाँ पर गिरेगा भी तो बाउंस बैक हो जाएगा, तो यहाँ पर किसी तरीके की ऐसा नहीं है कि जीरो हो जाएगा। एफ I F I की होल्डिंग है इसमें, डी आई की भी होल्डिंग है। ओके, और पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास भी यहाँ पर थोड़े बहुत शेयर नजर आते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें होटल बिजनेस की, जिसकी वजह से ये शेयर गिरा है, तो होटल बिजनेस कितना बड़ा बिजनेस है वो भी एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये आईटीसी का है, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि इनका जो सबसे बड़ा बिजनेस है वो सबसे बड़ा बिजनेस है एफएमसीजी का, जहां पर ये एफएमसीजी में आशीर्वाद के प्रोडक्ट्स और डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बेचते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा देखोगे आप एग्री बिजनेस, ओके, वो इनका दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा बिजनेस नजर आता है। तीसरे नंबर पे इनका पेपर से और पैकेजिंग से रिलेटेड जो बिजनेस है वो, और होटल बिजनेस की बात करें तो होटल बिजनेस केवल इनका 700-800 करोड़ रुपए के आसपास का है, कभी 400 करोड़ हो जाता है, कभी 700 करोड़ हो जाता है। तो यहाँ पर इनका जो होटल बिजनेस है वो इतना बड़ा बिजनेस नहीं है, तो ये भी आपको यहाँ पर क्या है समझना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर इस चीज को याद रखिए, एक छोटा सा पार्ट ही इससे अलग होता हुआ नजर आ रहा है, बाकी यहाँ पर एज it is चीजें यहाँ पर रहेंगी। अब बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड कि चार्ट क्या कह रहे हैं, क्या शेयर और गिर सकता है, क्या बेचे या क्या सेल करे, वो सब चीज से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, इन नंबरों को सेव कर लीजिए, कोर्स कर सकते हैं, हमारे साथ काम कर सकते हैं, WhatsApp group का हिस्सा बन सकते हैं। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले शेयर ऑलरेडी बहुत ज्यादा भागा हुआ है, इस चीज को हमें भूलना नहीं है, और शेयर कभी ना कभी नीचे आना ही है। 15-20% की यहाँ पर गिरावट होनी ही होनी है, अभी नहीं हो रही है, ठीक है, एक आध क्वार्टर और मुझे लगता है कि ये शेयर और भागता हुआ नजर आएगा, बट शायद ओके आ, ये शेयर थोड़ा बहुत ही अब यहाँ पर रिटर्न देता हुआ नजर आ सकता है। ज्यादा रिटर्न की इस पे एक्सपेक्टेशन मत करना, क्योंकि ऑलरेडी ये share two point something X already हो चुका है। और हम यहाँ पर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखोगे तो ये टारगेट जो आ रहे हैं 590 के, लगभग 600 रुपए का यहाँ पर समझिए कि एक टारगेट आ रहे हैं, और 600 से ज्यादा ये यहाँ पर शेयर अभी भागने नहीं वाला है। डीमर्ज हो जाएगा तो और नीचे का भाव इसका आ जाएगा। दूसरी बात, यहाँ से किसी को लेना है तो एक स्टॉप लॉस लगा के चल सकता है, कितने रुपए का, चार सौ तिरपन रुपए का, चार सौ तिरपन रुपए का स्टॉप लॉस लगा के चले। एक बेहतरीन सपोर्ट यहाँ पर नजर आता है। यहाँ से नीचे आएगा तो शेयर और ज्यादा गिर सकता है, अदरवाइज यहाँ से बाउंस बैक नजर आता है और ये शेयर दोबारा 500 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आएगा। बट एक चीज आपको देखनी होगी क्या, कि यहाँ पर एल टी आई माइंडट्री, ठीक है, यहाँ पर शेयर ये इसमें भी यहाँ पर डीमर्जर, यहाँ पर मर्जर होता हुआ नजर आया था माइंडट्री और एल टी आई का, तो आपको पता चल रहा होगा कि ये शेयर भी एक रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है, ऐसा कुछ इसने खास नहीं किया। इसके अलावा आप एच डी एफ सी को भी देखोगे, ठीक है, तो एच डी एफ सी फाइनेंस देख लीजिए या एच डी एफ सी देख लीजिए, तो वो भी क्या है एक ही रेंज में घूमता हुआ नजर आ रहा है, उन्होंने भी कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अभी तक काम नहीं किया। तो जब भी डीमर्जर या मर्जर से रिलेटेड यहाँ पर न्यूज आती है तो यहाँ पर क्या है कुछ टाइम के लिए चीजें थम सी जाती है, रुक सी जाती है, तो वो ही यहाँ पर होने हो सकता है शायद चीजें एक ही रेंज में घूमती हुई नजर आए। ओके, और जब यहाँ पर चीजें सेट हो जाएगी तो यहाँ पर थोड़ा बहुत यहाँ पर अपसाइड मुझे यहाँ पर नजर आती है। बट याद रखिएगा ये लो बीटा स्टॉक्स है, ज्यादा तेज भागते नहीं है, ठीक है, धीरे धीरे चलते हैं, कछुए की चाल चलते हैं, परेशान भी करते हैं और ज्यादा पैसा इन स्टॉक्स में नहीं बनता है। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखें, जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना पैसा बनेगा। और अगर आप सोच रहे हो कि मैं विजय केडिया सर की तरह पैंतीस हज़ार रुपये या राकेश झुनझुनवाला सर की तरह पाँच हज़ार रुपये लाऊंगा और इन स्टॉक्स में डालूंगा और करोड़पति अरबपति बन जाऊंगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। उसके लिए आपको पैसों की तो जरूरत होगी, साथ साथ ऐसे स्टॉक्स की जरूरत होगी जहां पर आप पैसा लगाओ और पैसा आपका बनता हुआ नजर आए। So thank you so much, God bless.